नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं 8 जनवरी के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो दोस्तों पहला प्रश्न होगा कि UiPath automation excellence award 2021 किस बैंक ने जीता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा option C, South Indian Bank. तो दोस्तों साउथ इंडियन बैंक ने क्राइसिस फॉर बिजनेस कंटिन्यूटी के तहत सर्वश्रेष्ठ ऑटोमेशन के लिए UiPath automation excellence award 2021 को जीत लिया है। याद रखिएगा, साउथ इंडियन बैंक की स्थापना हुई थी 29 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस में। मुख्यालय त्रिशूर केरल में है और वर्तमान में सीईओ कौन है? वीजी मैथ्यू हैं। कृषि लागत और मूल्य आयोग CACP, commission for agriculture cost and prices के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी यानी कि विजय पाल शर्मा। तो कृषि लागत और मूल्य आयोग भारत सरकार की एक विकेंद्रित एजेंसी है। पहले इसका नाम कृषि मूल्य आयोग था। और दोस्तों इसी के साथ याद रखना कि हाल ही में जी अशोक कुमार को राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन का डीजी डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। वीरेंद्र सिंह पठानिया ये आईसीजी यानी कि इंटरनेशनल कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल बने हैं। सत्यनारायण प्रधान नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के डीजी बनाए गए और प्रमोद चंद्र मोदी राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं। अगला क्वेश्चन होगा, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 102वां देश कौन सा बन गया है? और इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, एंटीगुआ और बारबुडा। प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 101वां देश कौन सा था? इसका उत्तर होगा अमेरिका। देखिए दोस्तों, एंटीगुआ और बारबुडा सेंट जॉन्स एंटीगुआ में आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 102वां देश बन गया है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना होती है 30 नवंबर 2015 में। गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। वर्तमान में डीजी कौन है? अजय माथुर हैं। और कुल सदस्य देश कितने हैं? 102 हैं। बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी ड्रैगन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि गुआम द्वीप पर। तो सी ड्रैगन एक अमेरिकी नेतृत्व वाला बहुराष्ट्रीय अभ्यास है जिसे हिंद प्रशांत हिंद प्रशांत क्षेत्र में पारंपरिक और गैर पारंपरिक समुद्री सुरक्षा चुनौतियों के जवाब में एक साथ संचालित करने के लिए पनडुब्बी रोधी युद्ध रणनीति का अभ्यास और चर्चा के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें कितने देश शामिल हैं? तो अमेरिका, कनाडा, भारत, जापान और दक्षिण कोरिया। यह एक वार्षिक अभ्यास है, ये भी आपको याद रखना है, और इसका आयोजन गुआम द्वीप में किया गया है।
और अब बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण युद्धाभ्यास के बारे में जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे कि इंद्र 2021 यह युद्धाभ्यास भारत और रूस के बीच में किया जाता है प्रतिवर्ष। वोल्गोग्राद दक्षिणी रूस में 2021 में इसका आयोजन किया गया। 2021 में इंद्र का आयोजन कहाँ पर किया गया? वोल्गोग्राद दक्षिणी रूस में। कटलैस एक्सप्रेस 2021 नामक जो युद्धाभ्यास है, इसमें मुख्य रूप से अमेरिका, भारत और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठन जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, UNODC, Interpol, EU naval force के द्वारा इसमें प्रतिभाग किया जाता है। कारपेट संयुक्त अभ्यास 2021 में भारत और इंडोनेशिया ने इसका अभ्यास किया। कहाँ पर किया? अरब सागर में। जबकि इंडो थाई कारपेट अभ्यास का इकतीसवां संस्करण आयोजित किया गया था भारत और थाईलैंड के बीच में अंडमान सागर में। इन ईयू नेवफोर यानी कि India European Union naval force exercise Bharat और यूरोपियन यूनियन के बीच में आयोजित होने वाला एक युद्धाभ्यास है। 2021 में इसका आयोजन अदन की खाड़ी में किया गया था। डेजर्ट नाइट 2021 का आयोजन भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच में जोधपुर और जोधपुर जो राजस्थान में स्थित है वहां पर किया गया। किसके किसके बीच में? भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच में डेजर्ट नाइट 21। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के नए महासचिव कौन बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, झांग मिंग। तो दोस्तों आपको बता दें कि शंघाई सहयोग संगठन में कुल देश कितने हैं? आठ देश हैं। और चीन के वरिष्ठ राजनयिक झांग मिंग शंघाई सहयोग संगठन के नए महासचिव के रूप में कार्यभार संभाल चुके हैं। इनका कार्यकाल तीन साल का होगा। इन्होंने उज्बेकिस्तान के पूर्व विदेश सचिव, पूर्व विदेश मंत्री व्लादिमीर नोरो का स्थान लिया है। एससीओ में जो आठ देश हैं उनके नाम हैं भारत, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिज गणराज्य, पाकिस्तान, रूस, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। इसमें पर्यवेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर की स्थिति वाले चार देश हैं और संवाद भागीदार यानी कि डायलॉग पार्टनर के रूप में छह देश और भी शामिल हैं। 2022 एससीओ में भारत के लिए एक महत्वपूर्ण वर्ष होगा क्योंकि यह पहली बार उज्बेकिस्तान के बाद 2022-23 की अवधि के लिए एससीओ की अध्यक्षता भारत के द्वारा ग्रहण की जाएगी। इसका समापन 2023 में भारतीय पक्ष द्वारा आयोजित एससीओ शिखर सम्मेलन के साथ किया जाएगा। हाल ही में स्टेट बैंक ने आईएमपीएस लेन देन की सीमा को दो लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो स्टेट बैंक ने अपने ग्राहकों को डिजिटल लेन देन करने के लिए और उनको सुविधा प्रदान करने के लिए पाँच लाख रुपए तक का आईएमपीएस सुविधा को प्रदान किया है। यानी कि पाँच लाख तक अगर आप बैलेंस ट्रांसफर करते हैं तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। बात यहाँ पर हो रही है स्टेट बैंक की, तो इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कहाँ पर? मुंबई में। वर्तमान में इसके एमडी और सीईओ कौन है? दिनेश कुमार खारा। और दोस्तों इसी के साथ ये भी आप यह भी याद रखना कि आईएमपीएस का फुल फॉर्म, एनईएफटी का फुल फॉर्म और आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है। एग्जाम में ऐसे प्रश्न आपको कंप्यूटर सेक्शन के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। आईएमपीएस मतलब immediate payment service, NEFT National electronic fund transfer, RTGS, real time gross settlement. और ये भी याद रखना कि आईएमपीएस की शुरुआत 2010 में एनपीसीआई के द्वारा की गई थी, national payment corporation of India. हाल ही में ग्रामीण जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 को किसने जीता है? तो दोस्तों याद रखना कि जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है उत्तर प्रदेश ने। तो उत्तर प्रदेश ने किसको हराया? चंडीगढ़ को हराया था। और इसी के साथ ये भी याद रखना कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय हॉकी टीम ने ब्रोंज जीता था। किस टीम को हराया था? जर्मनी को। Asian championship men's hockey tournament का विजेता कौन सा देश रहा? South Korea. किसको हराया? जापान को। भारत का स्थान तीसरा रहा। आयोजन कहां पर हुआ था? बांग्लादेश में। Men's hockey junior world cup का आयोजन कहां पर हुआ? ओडिशा में। विजेता अर्जेंटीना रहा। किसको हराया? जर्मनी को हराया। हाल ही में कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मैंगलुरु में। एलएनजी मतलब लिक्विड नेचुरल गैस। तो दोस्तों पहला एलएनजी टर्मिनल कहां पर स्थापित किया जाएगा? कर्नाटक के मैंगलुरु में। और देश का यह छठवां एलएनजी टर्मिनल होगा। भारत का जो पहला एलएनजी टर्मिनल था वो स्थापित किया गया था कहां पर? नागपुर में। 100% एलपीजी वाला राज्य बन गया है हिमाचल प्रदेश। जबकि ये भी याद रखना कि वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं श्रीकांत माधव वैद्य। हाल ही में कौन विश्व व्यापार संगठन में लीगल ऑफिसर के पद पर चयनित हुआ है? तो उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, यानी कि स्वाति शर्मा। स्वाति शर्मा का संबंध कहाँ से है? झुंझुनू राजस्थान से। स्वाति का स्विट्जरलैंड जिनेवा में डब्ल्यूटीओ में लीगल ऑफिसर के पद पर सिलेक्शन हुआ है। तो बहुत ही साधारण परिवार से हैं और इनकी शिक्षा दीक्षा भी गांव में ही हुई है। हाल ही में लॉन्च किया गया भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या होगा? तो इसका नाम है रुद्र, ऑप्शन ए। और इसको विकसित किसने किया है? तो सीडैक के द्वारा। CDAC centre for development of advance computing, जिसका मुख्यालय पुणे महाराष्ट्र में है। तो दोस्तों ये थे आज के प्रश्न और अब बारी है कल पूछे गए प्रश्न को आंसर करने की। कल का प्रश्न था कि हाल ही में पीएम मोदी ने महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन कहां पर किया है? इसका उत्तर था ऑप्शन ए त्रिपुरा। आप सभी के जवाब बिल्कुल सही रहे। और अब बारी है आज के प्रश्न की। बताइए कि डेविस कप 2021 को किसने जीता है? भारत, रूस, क्रोएशिया या स्पेन ने? तो उत्तर जरूर लिखिएगा और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। वीडियो पसंद आया तब आप इसे लाइक और शेयर जरूर किया करें। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।